सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Indus Towers ने अपने क्वार्टरली रिजल्ट डिस्क्लोज कर दिए है। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर फोर के आंकड़े और साथ में क्या कुछ अनाउंस किया गया है डिटेल में डिस्कस करेंगे और इसका जो इफेक्ट है वो हमें स्टॉक के ऊपर कैसा देखने को मिलेगा। आ, कल तो रहेगा अभी मार्केट ऑफ महाराष्ट्र डे के चलते, परसों के दिन कैसा रहेगा इफेक्ट चलिए जानते हैं डिटेल में। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी हम डिस्कस करेंगे इसके जो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट है इसको लेकर। All figure in rupees million में दे रखी है, आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बताएंगे। यहाँ पर आपको जो है अभी क्वार्टर एंडेड और ये आपको जो है अभी ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात करें टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू जो अदर इनकम भी इंक्लूड होकर हमें देखने को मिल रही है भाई लगभग तिहत्तर हज़ार सत्रह मिलियन, यानी करोड़ में कन्वर्ट करें तो सात सात हज़ार तीन सौ एक करोड़ सत्तर लाख के करीब। वहीं प्रीवियस ईयर में क्या थी, प्रीवियस ईयर के सॉरी प्रीवियस क्वार्टर में लगभग सात हज़ार दो सौ सत्तानवे करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में थी छः हज़ार आठ सौ उनहत्तर करोड़। तो ईयर टू ईयर आप लोग देखोगे इसके इनकम में जंप है, तो क्वार्टर टू क्वार्टर भी इनकम में काफ़ी अच्छी जंप देखने को मिली है। और रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन यहाँ पर आप लोग देखोगे इकहत्तर सौ तिरानवे करोड़, इसमें प्रीवियस में था अभी इकहत्तर सौ निन्यानवे करोड़। तो ऑपरेशन इनकम जो है वो यहाँ से आप लोग देखोगे भी फिसलते हुए नजर आई है प्रीवियस क्वार्टर से अगर कंपेयर करें तो। वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में क्या थी भी छः हज़ार सात सौ बावन करोड़, वहाँ से इंक्रीज हुई है। इसके बाद आप लोग देखोगे भी अर्निंग टोटल एक्सपेंसेस यानी जो खर्चे रहे हैं अब के बार कैसे हैं, लगभग तीन हज़ार नब्बे करोड़ के, प्रीवियस में तीन हज़ार पाँच सौ सतहत्तर करोड़ के और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में तीन हज़ार तीन सौ छः करोड़ के। ये आपको क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर आप लोग देखोगे भी कम होते हुए नजर आए हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और अब की बार इसके जो टोटल एक्सपेंस है ना वो इसके रिवेन्यू से तो बहुत ज़्यादा कम है भाई। इसका मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है, लेकिन कितना प्रॉफिट है चलिए देखते हैं। Net profit for the period या आफ्टर टैक्स अगर बात करें तो अब की बार जो कंपनी की तरफ से प्रॉफिट बनाया गया है भाई वो है लगभग एक हज़ार आठ सौ तिरपन करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था एक हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़ का और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़। तो अब की बार जो प्रॉफिट इतना अच्छा आते हुए नजर आया वो कारण है भी इसके एक्सपेंस कम होने के वजह से। तो ये इसके रिजल्ट है काफ़ी अच्छे। अर्निंग पर शेयर आप लोग देखोगे भी छः रुपये अट्ठासी पैसे, प्रीवियस में सात रुपये पाँच रुपये बहत्तर पैसे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था भी लगभग पाँच रुपये उन्नीस पैसे। तो इसके अलावा और आप लोग देखोगे भी ये जो नोट्स है ना इन्हें आप लोग वीडियो को पॉज करके डिटेल में पढ़ लेना, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आते हुए नजर आए और बाकी इसको जो है मार्केट से भी कंपेयर करके देखेंगे। और यहाँ पर आप लोग देखोगे शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में जो डेट वगैरह है कंपनी के ऊपर वो कैसा है, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो अभी दो हज़ार चार सौ चौंतीस करोड़ से जो डेट है वो कम होकर एक हज़ार पाँच सौ चार करोड़ पर हुआ है शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म में। वहीं आप लोग देखोगे शॉर्ट टर्म में कैसा है, शॉर्ट टर्म में जो डेट है वो दो हज़ार दो सौ अठहत्तर करोड़ से कम हुआ है, सॉरी ज़्यादा हुआ है, दो हज़ार आठ सौ सात करोड़ पर पहुंचा, यानी कि लॉन्ग टर्म में जो डेट है वो कम होते हुए नजर आया, बट शॉर्ट टर्म में जो डेट है वो इंक्रीज होते हुए नजर आया है। ठीक है, तो चलिए भाई ये इसके रिजल्ट्स हो गए। इसके अलावा जो मार्केट एस्टिमेट है उसके साथ भी कंपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो जो मार्केट एस्टीमेट देखने को मिल रहा है भाई, उसके साथ कंपेयर करोगे तो अर्निंग पर शेयर एक्सपेक्ट किया गया था पाँच रुपये पचास पैसे का, आया कितना है छः रुपये अठासी पैसे का। यहाँ पर बीट हुआ है एक्सपेक्टेड जो इसका ईपीएस है। उसके बाद आप लोग देखो तिहत्तर सौ नब्बे करोड़ की इसकी अर्निंग सॉरी जो रिवेन्यू है वो एक्सपेक्ट किया गया था, लेकिन आया कितना है इकहत्तर सौ नब्बे करोड़ का, यानी कि रिवेन्यू कम हुआ है लेकिन अर्निंग पर शेयर बीट हुआ है। इसका हमें नेगेटिव पॉजिटिव किस प्रकार का असर देखने को मिलेगा वो रहेगा अभी पॉजिटिव लगभग, क्योंकि रिजल्ट्स अच्छे आए हैं उस हिसाब से अगर देखा जाए। और बाकी देखो मंडे को पता चलेगा। ये स्टॉक आई थिंक जो भी मेरे साथ यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं ना, उनको 212 213 रुपये के आसपास से बोल दिया था पिछले क्वार्टर के रिजल्ट आए थे तब, और वहाँ से अब तक आप लोग देख सकते हो भी स्टॉक आज के टाइम पहुंचा हुआ है 355। बहुत ज़बरदस्त रैली स्टॉक में बनी और आगे भी स्टॉक में इसी प्रकार से तेज़ी बरकरार रहेगी जिस प्रकार के रिजल्ट आए हैं। Thank you for watching the video.